नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज की वीडियो भी canada से रिलेटेड है, क्योंकि अभी एक लेटेस्ट न्यूज़ आई है जो वहाँ के इमिग्रेशन मिनिस्टर है सॉन फ्रेज़र, उन्होंने अपनी ये स्टेटमेंट दी है। तो सोन फ्रेज़र जो वहाँ के मिनिस्टर हैं, उन्होंने जो अपनी स्टेटमेंट दी है उसकी वीडियो क्लिप भी मैं इस वीडियो के अंदर थोड़ी सी दिखाऊंगा, 10-15 सेकंड की। अगर आपने उस वीडियो को कम्प्लीटली भी देखना है तो उसका लिंक भी मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा दिया है, वहाँ जाकर उसको भी देख सकते हैं।
Today I'm announcing that we're expanding open work permit eligibility for spouses and dependent children of principal applicants who come through a variety of temporary programs. This is going to allow more than 200,000 workers who have family members in Canada or that will be coming to Canada to continue to be with their loved ones and work while they're here to support themselves.
उन्होंने जितने भी वहाँ पर वर्क परमिट वाले लोग हैं उनके डिपेंडेंट्स को Open Work Permit दिया जाएगा 2023 से। और वहाँ पर 2 लाख से ज़्यादा ऐसी वर्क परमिट पर लोग थे जो कि अपनी स्पाउस का या अपने डिपेंडेंट बच्चों का वर्क परमिट अप्लाई नहीं कर सकते थे पहले, क्योंकि पहले क्या सिस्टम था कि वो जो डिपेंडेंट वर्क परमिट है, जो हाईली स्किल्ड प्रोफेशनल है, उनको ही प्रोवाइड करते थे Open Work Permit, जो ऑलरेडी वहाँ पर वर्क परमिट के ऊपर हैं, जो हाईली स्किल्ड थे, जैसे उनका एनओसी कोड या Skill Level A से लेकर डी है, ए मीन्स हाईली स्किल्ड है, तो जो दूसरा है बी सी जो कि इंटरमीडिएट है, और डी स्किल है जो लेबर्स के लोग हैं, उनको वहाँ पर वर्क परमिट मिलना बहुत डिफ़िकल्ट था, क्योंकि canadian जो अथॉरिटी है या canadian गवर्नमेंट को स्किल्ड लोगों की काफ़ी डिमांड है, वहाँ पर स्किल्ड लोगों की काफ़ी शॉर्टेज है। उस शॉर्टेज को कवर करने के लिए ये उनके सैन फ्रेज़र जो इमिग्रेशन मिनिस्टर हैं, ये रेगुलर न्यू न्यू पॉलिसीज़ लेकर आ रहे हैं। इवन उन्होंने पिछली स्टेटमेंट में भी बताया था, जो पीछे उन्होंने अपना एक नया प्लान स्टार्ट किया कि वो हर साल 5 लाख आ, लोगों को पीआर देंगे। उनका हर साल का टारगेट है कि इतने लोगों को पीआर देना है। इवन इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए उन्होंने अनलिमिटेड वर्क परमिट इंट्रोड्यूस किया है। तो ये एक बहुत बड़ी रिलीफ है उन लोगों के लिए जो वहाँ पर अनस्किल्ड थे, लेबर का काम कर रहे थे, लेकिन अपनी फैमिलीज़ को इनवाइट नहीं कर पा रहे थे, तो उन्होंने ये प्लान इंट्रोड्यूस किया है। इसको उन्होंने 3 फेसेस के अंदर इंट्रोड्यूस किया है। ये जनवरी 2023 से इम्प्लीमेंट हो जाएगा। पहले फेज़ के अंदर जितने भी स्किल्ड लोग हैं वहाँ पर, जो कि Skill Level A कैटेगरी में आते हैं, जिसको हम हाईली स्किल्ड कहते हैं, अगर वो मैरिड हैं, उन्होंने अपनी स्पाउस को या अपने डिपेंडेंट बच्चों को वहाँ पर बुलाना है तो वो इमीडिएटली बुला सकते हैं, तो उनको वीज़ा में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। सेकंड फेज़ में वो लोग हैं जो इंटरमीडिएट हैं, जिसको हम स्किल लेवल बी और सी कहते हैं। तो अगर आप उन कैटेगरीज का आपके पास वर्क परमिट है, canada के अंदर हैं, तो भी आप अपनी फैमिली, अगर आप मैरिड हैं, अपनी स्पाउस को और डिपेंडेंट बच्चों को बुला सकते हैं। अगर आप वहाँ पर लेबर कैटेगरी में हैं, फार्मर हैं, वहाँ पर खेतों में काम कर रहे हैं जो कि स्किल डी के अंदर आता है, तो भी आप अपनी फैमिली को बुला सकते हैं। ये जो थर्ड फेज़ के अंदर आएंगे। इसी तरीके से वहाँ की जो दो लाख फैमिलीज़ थी, जो दो लाख वहाँ पर लोग वर्क कर रहे थे, जो अपनी फैमिलीज़ को नहीं बुलवा पा रहे थे, उनके लिए this is the big relief. और इसकी जो इंडिकेशंस हैं इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए भी हैं। तो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए भी this is the big relief, क्योंकि स्टूडेंट जब अपना स्टडी कंप्लीट कर लेता है, उसके पास उसको वर्क परमिट मिलता है, उस वर्क परमिट के ऊपर वो अपनी अभी स्पाउस को ईजीली बुला सकते हैं। इवन अगर आप एज ए स्टूडेंट हैं तब भी आपकी एलिजिबिलिटी है, आप अपनी स्पाउस को वहाँ पर वर्क परमिट के ऊपर, ओपन वर्क परमिट के ऊपर बुला सकते हैं। तो this is the very big relief. और अगर आपने canada में पढ़ने के लिए जाना है, मैंने पहले भी बताया है, we are representing number of universities और नंबर ऑफ़ कॉलेजेस जो कि सब के सब पब्लिक फंडेड हैं, वहाँ पर ही बच्चों का एडमिशन करवा कर भेजते हैं। बट डिपेंड है आपकी प्रोफाइल कैसी है, आपके परसेंटेज कैसे है, आपका आईएलटीएस कैसा है। इवन आप प्रीवियसली भी रिफ्यूज्ड हैं तब भी आप हमें अपनी प्रोफाइल बताएं, फिर मैं आपको सजेस्ट कर सकता हूं कि आपको अपना जो केस है थ्रू यूनिवर्सिटी प्रोसेस करना चाहिए, या अपने कवरिंग लेटर के अंदर किस टाइप की एक्सप्लेनेशन देनी चाहिए जो आपके रिफ्यूज़ल के ऊपर आई है। इवन आप वहाँ पर ऑलरेडी परमानेंट पीआर होल्डर हैं, वर्क परमिट के ऊपर हैं, अपने पेरेंट्स को वहाँ पर सुपर वीज़ा के ऊपर बुलवाना चाहते हैं, या अपने सिबलिंग्स का वीज़ा अप्लाई करवाना चाहते हैं, या अपनी स्पाउस का ओपन वर्क परमिट अप्लाई करवाना चाहते हैं, तो Crown Immigration उसमें भी आपकी हेल्प कर सकती है। Crown Immigration के पास नंबर ऑफ ऑप्शन है canada से रिलेटेड। हमारे चैनल के ऊपर एक स्पेशल प्लेलिस्ट बनी है स्टडी इन canada, वहाँ पर हमारी नंबर ऑफ वीडियोज़ हैं। अगर आपने उन वीडियोज़ को भी देखना है तो हमारे चैनल को ब्राउज़ करके उस प्लेलिस्ट में जाकर एक्सक्लूसिवली स्टडी इन canada से रिलेटेड वीडियोस देख सकते हैं। Crown Immigration इस टाइप की इंफॉर्मेटिव वीडियो डेली अपने Social Media पर डालता रहता है और आप चाहते हैं व्हाट्सएप पर वीडियो मैं अपने Social Media पर डालूं, उसकी नोटिस सबसे पहले आप तक आए, आपको हमारे जितने भी Social Media इनको इमीडिएटली फॉलो करना पड़ेगा।